हेलो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम Ancient History के एक इंपॉर्टेंट टॉपिक Stone Age को डिटेल में कवर करेंगे। इस वीडियो के सोर्सेज हैं R S Sharma NCERT class 11 और history of ancient and early medieval by Upinder Singh. इस वीडियो में हम Stone Age के क्लासिफिकेशन को कवर करेंगे और उसके बाद हम देखेंगे कि Early Palaeolithic पीरियड में Climate कैसा था, ह्यूमंस उस समय कहाँ रहते थे, क्या खाते थे और हंटिंग के लिए कौन-कौन से Tools का इस्तेमाल करते थे। तो बेसिकली Stone Age जो है वो Pre historic पीरियड का पार्ट है और ये वो समय था जब इंसान पत्थरों के बने हुए Tools का इस्तेमाल करते थे। Stone Age को हम तीन पार्ट्स में डिवाइड करते हैं, पैलियोलिथिक, मीजोलिथिक और न्यूलिथिक। लिथिक का मतलब होता है स्टोन और पैलियो का मतलब होता है ओल्ड, इसीलिए हम पैलियोलिथिक को ओल्ड Stone Age भी कहते हैं। इसी तरह मीजोलिथिक को कहा जाता है लेट Stone Age और न्यूलिथिक को कहा जाता है न्यू Stone Age. अब ये जो पैलियोलिथिक पीरियड है ये बहुत ही लंबे समय तक रहा, इसीलिए इस पीरियड को हम फर्दर डिवाइड करते हैं Lower Palaeolithic, मिडिल पैलियोलिथिक और अपर Palaeolithic Age में। 35 लाख साल यानी 3.5 मिलियन ईयर्स पुराने स्टोन Tools के अवशेष हमें ईस्ट अफ्रीका से मिले हैं, इसीलिए हम Palaeolithic Age की शुरुआत 3.5 मिलियन ईयर्स अगो से मानते हैं। और ये जो Palaeolithic Age है ये आज से 10,000 साल पहले तक रही थी, यानी अराउंड 8000 बीसी तक। इसके अगर हम फर्दर categorisation को देखें तो जो Lower Palaeolithic Age है वो 3.5 मिलियन ईयर्स पहले से शुरू होकर 1 लाख साल पहले तक रही थी और मिडिल Palaeolithic Age 40,000 साल पहले तक, और फिर मीजोलिथिक को हम 8000 बीसी से 4000 बीसी तक मानते हैं, यानी 6000 साल पहले तक। इंडिया में जो ह्यूमन एक्टिविटी है उसके रिमेन्स हमें 5 लाख साल पुराने तक मिले हैं, यानी Lower Palaeolithic टाइम में भी ह्यूमंस इंडिया में रह रहे थे। अब आप देख सकते हैं कि उससे पहले से भी इंसान जो है वो सीधे खड़ा होना सीख चुका था। इंसान की वो प्रजाति जो सीधे खड़ा होना सीख गई थी उसे हम होमो इरेक्टस कहते थे, और होमो सेपियंस यानी जैसे हम आज दिखते हैं, यानी मॉडर्न ह्यूमन बींग्स, तो ये जो है इन्हें कहा जाता था होमो सेपियंस। ये पहली बार अपर Palaeolithic Age में पाए गए। अब यहाँ पर एक बात और गौर करने वाली है कि पैलियोलिथिक पीरियड प्लीस्टोसीन पीरियड के साथ भी कोइंसाइड करता है, यानी पैलियोलिथिक पीरियड वो था जब आइस एज भी चल रही थी। उस समय अर्थ का ज़्यादातर हिस्सा बर्फ़ से कवर था, खास करके जो हायर एल्टीट्यूड वाली जगह हैं। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं Lower Palaeolithic से, यानी वो समय जो 35 लाख साल पहले से शुरू होकर 1 लाख साल पहले तक ख़त्म हुआ। और अगर बात करें Climate की तो उस समय आइस एज चल रहा था, और जैसा कि बर्फीले एरियाज़ में वेदर होता है उस समय में भी Climate कोल्ड और ड्राई होता था, बट रहने के लिए उसे कुछ जगह चाहिए थी। बट प्रॉब्लम ये थी कि उस समय के इंसान को घर बनाने नहीं आते थे, तो ऐसे में वो केव्स में रहता था, यानी पहाड़ों के बीच में जो जगह होती है उसी में इंसानों ने रहना शुरू किया।
उत्तर प्रदेश के मिर्ज़ापुर से एक नदी पास होती है, बेलन रिवर। इस बेलन रिवर की वैली में हमें कई सारी केव्स और रॉक शेल्टर मिलते हैं। कई बार ये सीजनल कैंप्स की तरह काम करते हैं। मतलब ठंड अगर ज़्यादा बढ़ जाती थी तो इंसान इन जगहों पर आके रहने लग जाते थे और मौसम ठीक होता था तो फिर नई जगहों पर चले जाते थे। इसी तरह सोन रिवर वैली जो आज के पाकिस्तान में है, उसमें भी काफ़ी सारी Lower Palaeolithic Settlements मिले हैं। एक्चुअली देखा जाए तो ऐसी साइट्स इंडिया में बहुत सारी मिली हैं, जैसे कि Thar desert, Kashmir valley, Mewar plains, Saurashtra, Gujarat, central India, Deccan plateau, Chota Nagpur plateau और कावेरी रिवर के नॉर्थ में भी ऐसी बहुत सारी Settlements मिली हैं। बट शायद Stone Age में इंसान को सबसे ज़्यादा अट्रैक्ट किया भीमबेटका रॉक शेल्टर्स ने। यहाँ पर आसपास हंड्रेड्स ऑफ केव्स हैं और देखा गया कि इंसान इन केव्स में Lower Palaeolithic ही नहीं बल्कि मिडल और अपर पैलियोलिथिक टाइम्स में भी रहता रहा है। एक्चुअली में इंसान को Palaeolithic Age में ये केव्स बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्ट कर रही थी और उसका रीज़न ये था कि एक तो उनको रहने की जगह मिल जाती थी और इन केव्स के आसपास में बहुत सारे जंगल हैं और बहुत सारे पानी के स्रोत भी, तो उनको खाने और पीने दोनों की व्यवस्था हो जाती थी। ये भीमबेटका केव्स बेसिकली सैंडस्टोन और क्वार्ट्जाइट की बनी है और उस समय इंसान जो है वो Tools बनाने के लिए क्वार्ट्जाइट का इस्तेमाल करता था। तो इन केव्स में रहने का एक फ़ायदा ये भी था कि Tools के लिए रॉ मटेरियल रेडीली अवेलेबल था। तो सेटलमेंट हम लोगों ने देख लिया, यानी हमने देखा कि इंसान कैसे रहता था। अब देखते हैं कि इंसान खाने के लिए क्या करता था। तो Lower Palaeolithic में इंसान को कल्टीवेशन या फार्मिंग की कोई नॉलेज तो थी नहीं, तो हंटिंग ही उसके सामने एकमात्र विकल्प था। बट हंटिंग करने के लिए उसको चाहिए थे Tools. Lower Palaeolithic में वो अपने Tools स्टोन से बनाते थे और ये Tools अनपॉलिश्ड, अनड्रेस्ड और रफ हुआ करते थे। ये लोग क्या करते थे कि एक बड़े पत्थर को एक साइड से थोड़ा सा तोड़ देते थे ताकि पत्थर में एक साइड से कुछ रफ एजेस बन जाएं। तो जब पत्थर को स्प्लिट करते थे तो उसका जो बड़ा पार्ट है उसको कहा जाता था कोर और छोटे पार्ट को कहा जाता था फ्लेक। Lower Palaeolithic, जिसे हम Early Palaeolithic भी कहते हैं, उसमें स्टोन Tools बेसिकली कोर से बनाए जाते थे। ये देखिए, उस समय जो Tools ह्यूमंस यूज़ कर रहे थे वो थे हैंड एक्सेस, क्लीवर्स और पेबल Tools. और ये जो टूल यहाँ पे इंडिया में यूज़ हो रहे थे, बिल्कुल ऐसे ही Tools वेस्टर्न एशिया, यूरोप और अफ्रीका में भी यूज़ हो रहे थे। मतलब पूरी दुनिया में इसी तरह के Tools मिल रहे थे। और ये Tools बने होते थे क्वार्ट्जाइट और दूसरे मजबूत रॉक पीसेस से। Quartzite basically hard metamorphic rocks ही होती हैं। अब ये जो हैंड एक्सेस और क्लीवर्स के बीच का डिफरेंस है, इसको देख लेते हैं। अब ये दोनों के दोनों बेसिकली हैं तो कोर Tools ही, बट हैंड एक्सेस को बेसिकली इस तरह से घिसा जाता था या तोड़ा जाता था ताकि उसकी शेप जो है वो थोड़ी ट्रायंगुलर बन जाए।
अब एक साइड से ये थोड़ा सा पॉइंटेड दिख रहा है, लेकिन ये बहुत ज़्यादा पॉइंटेड नहीं है, बट फिर भी उस टाइम के लिए ये ठीक था कि इसको फेंक के मारो तो किसी न किसी जानवर का सर तो ये फोड़ ही देते थे। अब ये जो हैंड एक्सेस है ये थोड़ा गोल टाइप का दिख रहा है, लेकिन ये जो क्लीवर है ये थोड़ी फ्लैटिश हुआ करते थे। इनकी जो शेप है वो रेक्टेंगुलर या फिर कभी-कभी ट्रायंगुलर भी हुआ करती थी। अब इसमें खास बात ये है कि इसकी जो एक साइड है वो थोड़ी स्ट्रेट दिख रही है आपको, और वो पैनी की जाती थी, थोड़ा घिस घिस कर उसको पैना किया जाता था। फिर से मैं एक बात कहूँगा कि ये पैनी किए जाते थे, लेकिन ये बहुत ज़्यादा शार्प नहीं होते थे। मतलब ऐसे नहीं है कि इससे किसी का गला काट दिया जाए, बट फिर भी थोड़े शार्प होते थे। तो इस तरह हमने लोअर पैलियोलिथिक पीरियड के सभी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को कवर कर लिया है। इंडिया की हिस्ट्री और इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन को डिटेल में समझने के लिए Bookstawa की प्लेलिस्ट को आप फॉलो कीजिए। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। Thank you for watching Bookstawa.